लेके बच्चो आज हम लोग सीखेंगे लाव खान लाव और हान क्या होती है इसको हमें कईसे सीखना है सभी और था लाव और हान पहले दोचीज के सभी को मालूम होनी चाहिए जैसे आप बाजार गए कहां गये पाजा तो वहां से खिलोना लाये और खिलोना था आफका 20 और वारिस को पच्चिस रूपए के बेश दें तो इने फाइदा हुआ या नुकसान क्या हुआ फाइदा हुआ क्यूं इनों ने 20 रूपए खरीदा था और 25 रूपए का बेचा कितने खरीदा कितने का बेचा कितने का इसका मतलब इनको फाइदा और या नुकसान तो एक बात यह सीखनी है कि सबसे पारे फाइदा हुआ तो हम कब जानेंगे फायदा होगा है कब जानेंगे नुकसान होगा तो जो बस हम खरीदते हैं जितने पैसे कि उसको एक नाया नाम देंगे और वो नाम होगा क्राहिण मुल्स क्राय माने खरीदना मुल्ले माने मुल्ले जितने रुपए कि हम कोई चीज खरीदते हैं वो क्या कहलाती है क्राय मुल्ले जो वस्तु जो वस्तु जितने कि हम खरीदें वो क्या कहलाता है क्राय मुल्ले और जितने कि हम बेचें वो कहलाता है ठीक है अब देखिए अब इसी से हम आपको पांचे कोश्चन्स देगे तुम लोग सब कर लेगे क्रेमुल हमने खिरोना कितने रुपए खरीदा तो बीस रुपए क्या होगा क्रेमुल ने हो गया 20 रुपए कितने रुपए 20 रुपए भीचा हमने कितने का 25 रुपए तो पिकरेमुल कितना हो गया अगर हम लाव कब होता है धोजीदे ध्यार रखनी हम जितने की चीज़ खरीदें और उससे जादा की लिके तब तो हमको होगा फाइदा क्या होगा है बीस की लाए पचीस की बेचा तो क्या होगा फाइदा हुआ नुकसान हुआ तो फाइदा कम होगा जब जितने चीज लाएंगे ज्यादा की बेचे तो होता है फाइदा और फाइदा को गणित में कहा जाता है लाब लाब तो देखिए लाब बराबर एनी लाब का सूत्र क्या निकलेगा वी क्राय मुले माइनस क्राय मुले इसका मतलब लाब जब भी निकालेंगे तो लाब क्या बताएगा वी क्रायमुल माइनस क्रायमुले अब देखे जैसा इन्होंने 20 रुपय की खरीदी थी चीज परदेशी कितने की पच्चीज परिमुक कितने का नाब हुआ पैसे निकाले के विक क्रेमुल कितना है पच्चीज रुपय माइनस क्रेमुल कितना है पच्चीज में से जड़ा 20 गटा है कितना आएगा पांच यही पांच जो रुपय आएगा यह क्या होगा आपके नवोदन एक सवाल ऐसा आता है कैसा आता मैं सवाल आपको पढ़के दिखा रहा हूं जिससे आप समझ जाएंगे कि उसको देखे क्वेश्चन है मैं पढ़के आपको सिखार बदा रहा हूं राधे में आठ हजार रुपय की एक बकरी खरी थी भगजिया उसने कितने भी खरी थी एक बकरी खरी थी तो यह इसका क्या है क्रेमुल क्या है इसका रादे ने आठ हजार रुपए की एक भकरी खरी दी तो आठ हजार हो गया क्या क्राए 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 कुछ दिनों के बाद उसने अपनी भकरी बारा हजार रुपए की बेच दी कितने की बारा हजार रुपए की कम की बेची की जादा की जादागी, जादागी बेची, तो लाब होगा कि हानी, लाब होगा, और पूछेगा, कितना लाब होगा, तो कितना ये लिए, विक्रेबुले में से, क्या घटा देंगे, साथ हजार, क्रेबुले में घटा देंगे, क्या घटा देंगे, क्रेबुले, लाब कैसे निकलेगा, कितने की बेची और कितने की लाए थे बगरी तो बगरी कितने केमने बेच दी 12 गी लाए कितने की थे 8 गी तो ऐसे ही कुछ लोग बता सकते है कैह हजार का लाब हुआ 14 बहुत बढ़िए इसका मतलब ऐसे सवाला लगा सकते हैं ठ्गा लेंगे एक सवाल मैं और पढ़ता हूँ उसके बारे मैं बताईए ठीक है ना अब देखिए मैं दूसरा सवाल पढ़ता हूँ उसको बताना है आपको इन्हें लाब होगा कि हानी होगी देखो भाई एक दूकांदार साथ रूपय का एक दर्जन अंडा खरीदा एक दर्जन कितने का? साथ रूपय के एक दर्जन अंडे खरीदे कितने खरीदे? एक दर्जन अंडे और उसने पाँच रूपय प्रति अंडा बेच दिया उसे लाब हुआ कि हानी हानी कैसे जाना? कैसे जाने अब ही? बहुत सही देखो अब समझो उसने बारा बारा अंडे एक दर्जन कितना होता है? एक साथ रूपय का खरीदा तो एक अंडा कित तर्जन पड़ा? पाँच रूपय पड़ा? देखो बारा बटे पाँच बारा एक कम बारा बारा पंजे पाँच रूपय पड़ा? पाँच रूपय पड़ा पाँच रूपय पड़ा? पाँच रूपय कित तो बता उसको लाव हुआ यहाँ नी? तो सबसे पहले हम यह देखें कि एक अंडा यहीं समझो जब भाई हम पांच तो बेच रहे थे और लाइक इते बारा अंडे तो बारा पंजे तो साठी की लाए और साठी की बेचे तो ना लाव हुआ ना हाण 2017 आया समझे? अब देखो हाने के वारे बताता हूं तो देखो दो साठी आते हैं यह तो लाव आएगा यह फिर ऑर तो देखें जाव और हाने कैसे लगाए अब 74 आप में सका का इन usu rukag कि आपने अगर सपोर्च कर्ण को माल देते हैं कि आप अपने कहां गए बाजार गए और उस बाजार में हमने क्या किया को चीज खरीदी मौन लो एक खिलोना लाए क्या लाए यह देखिए जैसे खिलोना खरीद लिया खिलोना मिला 50 उपए का बाउं 50 उपए मिला खिलोना और हमने बेचा उसको प्रेंप खिलोने को 40 उपए किस्च तक न लाए थैं कि खिलोना और 50 उप झो ख्रीदी खिलोना था सांक सुखण तो आप यह तुमको समझें पचास रुपए खरीदें और बेच कि इतने करें तो तुमको फाइदा हो रहा है या नुक्सान से बता हो नुक्सान हो रहा क्यों लाए थे पचास का और बेच कि तेक रहें तो इसके लिए भी सूत्र होगा जब आप क्या होगे इसको हानी तो हानी कब होगी यह समझो जब जितने का खरीदो क्रें माइनस बिक्रें बहुत आसल कैसे हानी कब होगी कि जितने को लाया उससे कम कभी के तो घटा देना है अभी लाग में क्या करते थे बिक्रें में से इसको घटाते थे क्रेम अब क्या करेंगे कोई सवाल कठी अब देखू पचास उपए खिलोना लाये थे तो क्रें में कितना होगे उसका पचास उपए बेचा आपने खिलोना कितने का तो होगी मैं एक सवाल पढ़ता हूं देखिए यह आपको बताना है कमल ने एक टीवी कमल ने एक टीवी खरीदी तो श्रीज खरीदे ओस रही क्रेम नहीं आपने टीवी दस हजार की खरीदी तो हमने बताए जो चितने खरीदे वह सब्सक्राइब दो साल उसने वही टेवी साथ हजार की बेच दी कितने पेच दी साथ हजार की बताओ उसे लाव हुआ या हानी हानी और कितनी तो प्रश्ण तुमसे आएगा किती रुपए कि उसको हानी हुई बहुत अच्छी बात उन लोग निकालने लगे तो इसका मतलब हानी बराबरी क्रेम उलिक क्रेम उलिक कितना है दस हजार माइनस साथ हजार दस हजार में से साथ हजार गटाएगे तो इसे सवाल आप लोग कर लेंगे बिल्कुल अब मैं एक सवाल मुझवानी देता हूँ और आपको बताना है लाब होगा या रानी चलिया मुझे पुरंद बताना है देखते कितने लड़के में बता पाते हैं अपनी कापी कलम बिल्कुल त्यार रखें और उसी के साथ इसका आंसर हम को देंगे और जिसका उत्तर सही हो वो खड़ा होके पुरंद आंसर हम को देगा देखिया वाई सिखा ने एक साइकिल 2400 रुपए में खरीदी तो 2400 रुपए कंची जो गया मुल्यों गया मुल्यों को क्या कहेंगे 2400 रुपए खरीदी और उसे 800 रुपए 800 रुपए में बेच दी तो उसे लाब हुआ या हाल ने कितनी हुई propor हो खता देगा हमको चलो एक लोगों गुआ है जिनका जिनका हो सही बता आना है अगर गलत हुआ बिलत बात है चलो बताना वारिअचू किपैनी हाहं ने हुई कई रुपए इस हाहां रुपए इस हाहाँ 800 रुपए नहीं आ रहा तो इसमें क्या है 1400 लिखलो और इधर क्या लिखलो 800 एक करता भी नहीं जीरो जीरो चौदा में से आग गया छे एक कितने रुपए घ्रान हो गई मुझे लगता है ऐसे सवाल आप सभी रोग कर लेंगे कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे तो ठीक है हम इसके और आपको कॉस्टन्स देते हैं आप किस प्रकार के कुष्णों को करना है ठीक जबैंड है आपको कर लेंगे कर दो जाई तो एक प्रकार कार मेंगे कुष्ण।